High School Classes के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम आपको सॉल्व करवाएंगे संस्कृत विषय का मॉडल पेपर का सेट बी। मैंने सेट ए का वीडियो लेक्चर आपको प्रोवाइड कर चुका, आप नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो से कई सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, इसलिए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। आपके सामने पहला जो प्रश्न है वो है लतायाम इति रूपम भवति, मतलब लतायाम जो है कौन सी विभक्ति है और कौन सा वचन है, आपको बेसिकली ये बताना है। तो यदि आप लता की सप्तमी विभक्ति में जाएंगे डियर स्टूडेंट, तो सप्तमी विभक्ति में आप पाएंगे सप्तमी विभक्ति होता है लतायाम लतयोः लतासु। क्या होता है? लतायाम लतयोः लतासु। तो आपको यहाँ पे सप्तमी विभक्ति टिक करना है क्योंकि ये सप्तमी विभक्ति का एक वचन है। ठीक है, अगला प्रश्न है मुनि शब्दस्य प्रथम विभक्ति रूपम भविष्यति, मतलब मुनि शब्द का प्रथम विभक्ति का रूप कौन सा होता है? तो आप मुनि शब्द के जब रूप में देखेंगे तो होता है मुनि मुनि मुनिया। प्रथम भक्ति क्या होता है? मुनि मुनि मुनिया। तो देखिए आपको यहाँ पे मुनि मिल गया ना, मतलब आपको मुनि और मुनि और मुनिया भी होता है। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर निकल के आएगा ना डियर स्टूडेंट, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट मुनि। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न में। राम शब्दस्य पंचमी विभक्ति लिखत, तो राम शब्द का पंचमी विभक्ति होता है रामात रामाभ्यम रामेभ्यः। तो आपको रामात पे टिक कर देना है क्योंकि पंचमी विभक्ति में क्या होता है? राम रामात रामाभ्यम रामेभ्यः। ठीक है, अगला शब्द है भानु शब्दस्य चतुर्थी विभक्ति रूपम लिखत, तो भानु शब्द का जो चतुर्थी विभक्ति के रूप होता है वो होता है भानवे भानुभ्याम और भानुभ्या। तो इसमें भानवे हमें दिख गया तो भानवे पे टिक कर देना है। स्टूडेंट जितने भी रूप हैं, ठीक है, आपको याद होने चाहिए, तभी आप इन प्रश्नों को कर पाएंगे। जरूरी नहीं कि आपके एग्जाम में राम ही आए, राम की जगह वहाँ पे बालक भी दे सकता है। ठीक है, तो कुछ होते हैं जो एक दूसरे के सेम, सिमिलर होते हैं तो वो तो हो जाएंगे, लेकिन कुछ के पैटर्न आपको याद करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है आप लोग का, अत्र पूजनम भविष्यति अस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम अस्ति। इस वाक्य में हमें अव्यय पद बताना है, तो अव्यय पद हो जाएगा अत्र, अत्र पर आपको टिक कर देना है। अगला प्रश्न है अधोलिखितेषु अव्यय पदम अस्ति, इसमें अव्यय क्या है? कुत्र है, पत्र है, मत्र है, सूत्र है, सत्र है। तो आपको कुत्र पर टिक करना है, कुत्र क्या है? अव्यय है। चलते हैं अगले प्रश्नों पे।
अगला प्रश्न है, गम धातु रिट लकारस्य रूपम अस्ति, मतलब गम धातु का जो रिट लकार का रूप है क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा गमिष्यति। क्या होता है? गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति, तो गमिष्यति पर आपको टिक करना है। लट लकारस्य उदाहरण, लट लकार का उदाहरण बताना है तो पठति हो जाएगा, पठति पठतः पठन्ति, ठीक है। अगला प्रश्न है लिखतु इतस्मिन् पदे लकारा, तो लिखत में डियर स्टूडेंट लोट लकार है, ठीक है। भूधातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचनस्य रूपम, तो इसमें आपको लिखना है अभुवत, ठीक है। अगला प्रश्न है प्राचार्य, प्राचार्य का आप विच्छेद करोगे ना तो प्राचार्य मतलब यहाँ पे प्रा उपसर्ग है, दुराचार में कौन सा उपसर्ग है? दूर, क्या लिखना है आपको? दूर उपसर्ग लिखना है। तो इस तरह से आपका रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए समाप्त हुआ। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगले प्रश्न में हमें बताना है शुद्ध वाक्य के सामने आम लिखना है, अशुद्ध के सामने ना लिखना है। विद्याधन आलय, ठीक है, दीर्घ संधि है, हमें पता है दीर्घ संधि में दीर्घ और दीर्घ मिलके दीर्घ बनता है, मतलब दीर्घ स्वर और दीर्घ स्वर मिलते हैं, तो यहाँ पे भी दीर्घ स्वर है, यहाँ पे भी, मतलब ये क्या हो जाएगा? आम। विद्यालय का संधि विद्या संधि विच्छेद विद्याधन आलय ही होता है। प्रत्येकः इतस्मिन् पदे अयादि संधि, तो प्रत्येकः में जो है ना तो यण संधि होता है, इसका संधि विच्छेद होता है प्रति एक, ठीक है, तो ये हो जाएगा ना। अगला है उमाधन ईस मिलकर उमेश बनता है, बिल्कुल आ और ई जब मिलते हैं तो हमेशा उ बनता है, ठीक है, आ ई उ बनता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? उमेश हो जाएगा, बिल्कुल। इसके सामने क्या लिख देना है? आम लिख देना है। अगला प्रश्न है आप लोग के सामने डियर स्टूडेंट, देखिए ध्यान से, राजपुत्र में तत्पुरुष समास है, राजपुत्र का संधि विच्छेद होता है राजा का पुत्र, और जहाँ पे पहला पद दूसरे पद की विशेषता होता है ना, या दूसरा पद प्रधान हो, वहाँ पे तत्पुरुष समास होता है, तो ये सही है, आम है। समासा खड़ भवती, मतलब समास छह प्रकार के होते हैं, ये भी सही है। पितरौ पदे अव्ययी भाव समासा, पितरौ का मतलब होता है माता और पिता, और जहाँ पे दो लोग आ जाते हैं और दोनों प्रधान होते हैं वहाँ पे द्वंद्व समास होता है, लेकिन यहाँ पे अव्ययी भाव लिखा जिस वजह से ये ना हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोग का है डियर स्टूडेंट, सही जोड़ी बनाइए, ठीक है। जैसे पठित्वा, त्वा लिखा दिख जाए मतलब आपको समझ जाना है कि वहाँ पे एकत्वा प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है डियर स्टूडेंट? एकत्वा प्रत्यय है, ठीक है। तो आपको एकत्वा जहाँ पे भी दिखे मिला दीजिए, ठीक है। जहाँ पे आपको यम लिखा लास्ट में दिख जाए, यम लिखा मतलब अनियर प्रत्यय है, याद रखिएगा। करणीयम, पठनीयम, हसनीयम, यम लिखा दिखे मतलब वहाँ पे कौन सा प्रत्यय है? टाप, सॉरी अनियर। और बाला में हमेशा टाप प्रत्यय होता है, याद रखिएगा, ठीक है। कुत्र दरिद्रता न भवेत, तो दरिद्रता कहाँ नहीं होती, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट उत्तर होगा, कुत्र दरिद्रता ना भवेत् तो वचने, वचन में दरिद्रता नहीं होनी चाहिए, वाणी में दरिद्रता नहीं होनी चाहिए। माता आदिशति, माता ने किसे आदेश दिया? पुत्री को। कहा तंदालु भवती, तो बाला आपको लिख देना है। तो इस तरह से आपका सही जोड़ी भी समाप्त हुआ। चलते हैं अगले कि क्या लिखा है, एक वाक्यन उत्तरम लिखत, ठीक है। मध्यमा अंगुली मतलब मध्यम की उंगली, बीच वाली उंगली, इसमें बताना है विशेषणम। विशेषण क्या होता है? जो किसी दूसरे की विशेषता बताए। तो उंगली कैसे कौन सी है? मध्य वाली है, तो मध्यमा हो जाएगा आपका, ठीक है, विशेषण। तो मध्यमा आपको लिख देना है इसमें। धनुर्धरा अर्जुना अत्र विशेष्यम पदम, विशेष्यम पदम मतलब जिसकी विशेषता बताई गई हो, ठीक है। धनुर्धर कौन है? तो अर्जुन है, तो अर्जुन यहाँ पे हो जाएगा विशेष। और यदि इसमें विशेषण पूछता तो अर्जुन कैसा है? धनुर्धर है, तो धनुर्धर हो जाएगा विशेषण और अर्जुन हो जाएगा विशेष्य। सूर्य पद का हमें पर्यायवाची लिखना है, ठीक है। तो सूर्य का पर्यायवाची होता है आदित्य, तो आपको आदित्य लिखना है। संस्कृत में हलंत लगाना जरूरी है, हलंत आप नहीं लगाएंगे, सॉरी हलंत या विसर्ग, विसर्ग नहीं लगाएंगे तो आपका नंबर कटेगा, तो विसर्ग लगाना जरूरी है। पवनः का आपको पर्याय पद बताना है, तो पवन को हम समीर भी बोलते हैं, तो आपको समीरः लिख देना है, ठीक है। अगला है शीघ्रम का विलोम, शीघ्र का विलोम, तो शीघ्र का विलोम होता है मंदम। क्या होता है? मंद होता है ना, तो आपको क्या लिख देना है? मंदम लिख देना है, ठीक है। अगला है प्राचीनम का विलोम, तो प्राचीनम का जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा नवीनम, ठीक है, नवीनम आपको लिखना है। तो इस तरह से आपका ये भी कंप्लीट। अगला है माता काम आदेशयति, माता ने किसे आदेश दिया? तो आपको काम को हटा के बेटा काम के जगह में आपको क्या लिख देना है? काम के जगह में आपको पुत्रीम लिख देना है। माता ने पुत्री को आदेश दिया तो क्या लिखना है? पुत्रीम, ठीक है। अगला है जंतुआ केन तुष्यन्ति, तो केन को हटा के आपको प्रिय वाक्य प्रदानेन, क्या लिखना है? प्रिय वाक्य प्रदानेन, ये लिखना था, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है काला कस्य रसम पिबति, ठीक है। तो काला कस्य रसम पिबति, तो इसमें आपको लिखना है काला, इसके बाद लिखना है अदानस्य, क्या लिखना है? अदानस्य, और इसके बाद लिखना है प्रदानस्य, ठीक है। और इसके बाद लिखना है कर्तव्यस्य, क्या लिखना है? कर्तव्यस्य च क्षिप्रम अक्रियमाणस्य कर्मणः रसम पिबति, ठीक है। आपको डिटेल में आंसर चाहिए तो आप हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर वाले वीडियो में देख सकते हैं। मैंने वहाँ पे आपको सारे क्वेश्चन सारे चैप्टर के सेपरेट में वीडियो प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है आप लोग का मानवानाम।
देखिए क्या लिखा है, मानवानाम चेतांसी कीदृशा भवन्ति। ठीक है, तो आपको लिखना है, देखिए यहाँ पे क्या लिखना है, ते, सबसे पहले लिखना है ते, इसके बाद लिखना है यादृशानि, क्या लिखना है, यादृशानि, इसके बाद लिखना है अन्नदिकम, क्या लिखना है, अन्नदिकम तादृशानि भवन्ति, तादृशानि भवन्ति, ये लिखना था। ठीक है, अगला है अन्ते तपोदत्ता विद्यालय ग्रहणाय कुत्र गता, मतलब अंत में विद्यालय के लिए जो तपोदत्त था कहाँ गया। तो आपको इसमें सीधा कुत्र के जगह में गुरुकुलम लिख देना है और बाकी सेंटेंस उतार देना है। तो आपको क्या हो जाएगा, अंते तपोदत्ता विद्या ग्रहणाय गुरुकुलम गता, मतलब विद्या ग्रहण करने के लिए अंत में तपोदत्त गुरुकुल गया। इस तरह से आपका हो जाएगा। अगला है अस्माभिः पर्यावरणस्य रक्षण कथम करणीया। ठीक है, तो इसमें आपको लिखना है डियर स्टूडेंट, अस्माभिः प्रकृति रक्षणीया तेन च पर्यावरणस्य रक्षणीया भवति। ठीक है, इसके बाद बाला कदा क्रीडन्तु आगच्छम, तो आपको इसमें लेना लिखना है पाठशाला गमन वेलायाम। क्या लिखना है, देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पाठशाला, इसके बाद गमन, और इसी में जोड़कर आपको लिखना है वेलायाम, मतलब पाठशाला जा, जाने के समय में बालक खेलने जाता है, ये मेन इसका उत्तर है। ठीक है, अगला प्रश्न है आर्ष वचनम किमस्ति, आर्ष वचन क्या है, आदर्श वचन क्या है, तो आपको लिखना है यहाँ पे ऋषि वचनम। क्या लिखना है, ऋषि वचनम, ऋषि वचन ही आर्ष वचन है। ठीक है, तुला कीदृशी आसीत्, तो तुला कीदृशा आसीत्, तो आपको इसमें लिखा है लौहधारिता। क्या लिखना है, लौहधारिता, मतलब तराजू किसका बना हुआ था, तो लोहे की धातु का बना हुआ था। तो इस तरह से आपका ये भी कंप्लीट हो कंप्लीट हो गया डियर स्टूडेंट। अगला है आपका प्रश्न निर्माणम कुरुतु, प्रश्न का निर्माण करना है। स्वर्ण काकम निवर निवारयन्ति बालिका प्रार्थयति, तो आपको क्या करना है इसमें स्वर्ण काकम को हटाना है। याद रखिएगा क्या करना है, स्वर्ण काकम, और स्वर्ण काकम की जगह में केवल हमें कम लिख देना है। क्या लिख देना है, कम। तो कम निवारयन्ति बालिका प्रार्थयति, ये आपका हो जाएगा प्रश्न निर्माण। वन वृक्षा निर्विवेकम छिन्नते, ठीक है, तो वन वृक्षा को हटा के आपको के लिखना है। क्या लिखना है, के, और फिर क्या लिख देना है, के निर्विवेकम छिन्नते। इस तरह से आपका हो जाएगा प्रश्न निर्माण। पर्यावरण रस, पर्यावरण क्षणम धर्मस्य अंगम अस्ति। तो धर्मस्य की जगह में आपको क्या लिखना है? कस्य अंगम। क्या लिखना है? कस्य। धर्मस्य दिख गया मतलब इसका प्रश्न रूप कस्य। तो पर्यावरण रक्षण, पर्यावरण संरक्षणम कस्य अंगम अस्ति, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है किसने किससे कहा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तीन नंबर का आपके एग्जाम में डेफिनेटली आना है। तो ये जो आपका पहला स्टेटमेंट है, अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, ठीक है, ये कहा था स्वर्ण काका ने बालिकाम से। किसने कहा? स्वर्ण काका ने कहा था किससे? बालिकाम से। तो आपको स्वर्ण काका और इधर क्या लिख देना है? बालिकाम। अगला है, देखिए क्या लिखा हुआ है, मूल्यम तु दुग्धम विक्रीयैव दातुम शक्यते। इसको किसने किससे कहा? तो ये कहा था डियर स्टूडेंट चंदन ने देवेश से। तो आपको लिखना है चंदनम, और किससे कहा था? देवेश से, तो देवेशम लिखना है। अगला प्रश्न है, हा विधे किमिदम मया कृतम, ये किसने किससे कहा? तो ये कहा था तपोदत्त ने विघ्रिम से। किससे कहा था? विघ्रिम से कहा था। तो इस तरह से आपका ये भी कंप्लीट हुआ। अगला प्रश्न है, वाच्य परिवर्तनम कुरुत। वाक वाच्य हमें परिवर्तन करना है। क्या लिखे है? स्वर्ण काका, ठीक है। तो समझिएगा, स्वर्ण काका पत्रम लिखत है ना, तो इसका क्या हो जाएगा? देखिए रामः पत्रम लिखति है ना, राम पत्र लिखता, इसका हमें क्या करना है? वाच्य परिवर्तन। तो क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा रामेण पत्रम लिख्यते। क्या लिखना है आपको? रामेण, इसके बाद पत्रम, और लिखत की जगह में आपको क्या लिख देना है? लिख्यते। याद रखिएगा लिख्यते लिखना है, ठीक है, ये हो गया। और अगला जो आपका प्रश्न है डियर स्टूडेंट वो क्या है, देखिए ध्यान से, तेन पाठा पठ्यते, तो इसका वाच्य परिवर्तन हो जाएगा, ये कर्मवाच्य में है, तो इसका जो कर कृतवाच्य हो जाएगा वो हो जाएगा सह पाठम पठति, सह पाठम पठति, ये हो जाएगा। अहम पश्यामि, इसका वाच्य परिवर्तन हो जाएगा मया दृश्यते, क्या हो जाएगा? मया दृश्यते। तो इस तरह से आपका हो गया। अगले नंबर में आपको क्या करना है डियर स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, आपके पाठ्य पुस्तक की एक सुभाषितानि का श्लोक लिखना है। तो आप कोई भी जो आपसे याद हो सुभाषितानि का एक श्लोक उसको लिख दीजिए, ठीक है। और ये भी लिखा है जो आपके इस पेपर में ना आया हो, ठीक है, तो इस पेपर में ना हो और सुभाषितानि का श्लोक हो वो आपको लिखना है। अधोलिखितेषु अशुद्ध कारक वाक्यानाम शुद्धि करनी है, ये अशुद्ध लिखा हुआ है, इनको शुद्ध करना है, ठीक है। जैसे श्री गणेशम नमः, तो आपको पता है बेटा गणेशम नहीं होता, क्या होता है? गणेशाय होता है। तो गणेशम को हटाना है और क्या लिख देना है? गणेशाय लिखना है, गणेशाय।
अगला है अहम सत्यम वदसि, ठीक है, तो वदसि के जगह में आपको वदामि लिखना है। क्या लिखना है स्टूडेंट? वदामि, ठीक है, वदाम नहीं वदामि ये लिखना है। महेशा फलाय खादति, ठीक है, तो फलाय को हटा के हमें फलम लिखना है। क्या लिखना है? फलम। बाकी दोनों वर्ड आपके सेम रहेंगे, ठीक है। इसके बाद आपका अगला है, देखिए, तो सबसे पहले नंबर में आपको लिख देना है वृद्धा, ठीक है, फर्स्ट नंबर। सेकंड नंबर में आपको लिख देना है, आपका क्या लिखना है, प्रियवाद, इसमें आपको जंतुआ लिखना है, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला प्रश्न है, ठीक है, ग नंबर, इसमें आपको परेशान लिखना है, ठीक है, आप आंसर भी मैच कर सकते हैं। और बालका, इसमें आपको सिंहात लिखना था, तत्र त्रिशत लिखना है और प्रयत्नेम किम न सिद्धम, ठीक है, ये लिखना था। इसके बाद आपको कथा क्रम संयोजन लिखना है, मतलब ये इस घटनाक्रम को हमें क्रमानुसार लिखना है, पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, ठीक है। तो सबसे पहले आपका ग नंबर लिखना है, ठीक है, फर्स्ट। इसके बाद आपको फर्स्ट नंबर लिखना है, ये आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चतुर्थ, ये आपका तृतीय हो जाएगा और ये हो जाएगा फोर्थ। इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले गा, फिर का, फिर घा, फिर खा, इस तरह से आपको अरेंज करना था, ठीक है। अब ये आपका रहा क्या, आपका प्रोज सेक्शन से है, ठीक है, पद्य गद्यांश दिया हुआ है, इस गद्यांश को पढ़ के इसमें दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताना है, ठीक है। तो आप इन दोनों गद्यांश को देख लीजिए, मैं इनका उत्तर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये दोनों गद्यांश हैं आपके। तो डियर स्टूडेंट, आपका गद्यांश ये रहा और इसके प्रश्न उत्तर ये रहे, तो आप इनको अच्छे से देख लीजिए और इसको तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपका जो अगला गद्यांश है ना डियर स्टूडेंट, तो आपका अगला गद्यांश ये रहा, ठीक है। आप इसको भी देख लीजिए और इसको भी क्या कर लीजिए, टिक कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका जो पद्य सेक्शन से है, ठीक है, तो पद्य सेक्शन में कौन सा कौन सा गद्य आया है, तो देखिए सात तदा करुणा ये पहला आया है, ठीक है। अगले प्रश्न में आपको दिखाऊंगा, इसका भी आप उत्तर देख लीजिए और इसको भी सीख लीजिए, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला प्रश्न है वो ये आपका श्लोक दिया हुआ है, ठीक है, ये गुण वाला, तो इसका क्वेश्चन आंसर सीधा आप देख लीजिए, ये क्वेश्चन है, ठीक है। केसु प्रयत्न कर्तव्य तो गुणेषु प्रयत्न कर्तव्य, गुणयुक्तः दरिद्रम कथम भवति, तो नेश्वर, ठीक है, र गुण समः भवति। इसके बाद गुणेषु प्रयत्न पुरुषः कर्तव्य, ये आपको लिखना है, ठीक है।
तो ये हो गया। इसके बाद आपके सामने एक अपठित गद्यांश है, ठीक है, तो इसको भी देख लीजिए। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न। तो डियर स्टूडेंट, अभी अभी मैंने आपको ये बताया, ठीक है, ये वाला पद्य भी बता दिया। इसके बाद हमने आपको ये वाला भी बता दिया, ठीक है। अब हम सीधे चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपका है, ठीक है, ये अनसीन पैसेज। और इसके बाद आपका डियर स्टूडेंट देखिए कितने अनसीन पैसेज है आपके, ये तो इसी का अथवा हो गया, ये आपका अनसीन पैसेज रहा, ठीक है, इसको भी देख लीजिएगा। इसके बाद आपका आता है लास्ट में सौमित्रम प्रतिपत्र संस्कृत भाषा लिखत, ठीक है, और इसके बाद आपको निबंध लिखना है। तो क्या क्या निबंध और क्या क्या पत्र आपको याद करना है मैं आपको दिखा। तो सबसे पहले आपको याद करना है पितरम प्रति परीक्षाया परिणाम सूचकम पत्रम, मतलब पिता को परीक्षा का परिणाम सूचक पत्र लिखने के लिए निबंध ए, आपका क्या आ सकता है प्रार्थना एप्लीकेशन, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद आपको जो तैयार करना है डियर स्टूडेंट, वो करना है शुल्क मुक्तार्थ प्रार्थना पत्रम, शुल्क मुक्त के लिए प्रार्थना पत्र, इसको भी आप स्क्रीनशॉट लेके तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद आपको जो अगला पत्र तैयार करना है, ठीक है, वो आपका ये रहा अवकाशार्थ प्रार्थना पत्रम, अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र, ठीक है, आप सभी के स्क्रीनशॉट लेके देख लीजिए। इसके बाद आपको जो तैयार करना है निबंध में वह है संस्कृत भाषा या महत्वम, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। इसके बाद आपको तैयार करना है अस्माकम देशा, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद आपको तैयार करना है, आप किसी एक पे डिपेंड नहीं रह सकते क्योंकि ये फिक्स नहीं रहता बेटा कि अस्माकम देश आएगा ही आएगा, संस्कृत भाषा का महत्व तो आएगा ही आएगा, ठीक है। मैं देखा हूँ कई यूट्यूबर तो टिक करा देते हैं यही आएगा, भले ही नहीं आते एग्जाम में, ठीक है, मैं देख चुका हूँ। इसके बाद आपको तैयार करना है महाकवि कालिदासा, इसको भी पढ़ लेना बेटा। और लास्ट में आपको एक और पढ़ना है वो है पर्यावरणम, ठीक है। तो चार आप प्रिपेयर कर लीजिए, चार में से दो डेफिनेटली आपके मेन एग्जाम में आएगा कल के पेपर में। तो इस तरह से आपका पेपर ये एक सेट कंप्लीट हुआ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।